हाय, आप देख रहे हैं mayapuri cut. मैं हूं आपके साथ सृष्टि और स्वागत है आपका मायापुरी अपडेट्स पर, जहां हम आप तक bollywood की सारी खबरें पहुंचाते हैं। So let's begin. Sara Ali Khan छुट्टियों का मजा ले रही हैं। वो इन दिनों कश्मीर की खूबसूरत वादियों में हैं। कुछ दिनों पहले सारा की सोनमार्ग वैली और अमरनाथ यात्रा से तस्वीरें सामने आई थीं, जहां उन्होंने भोलेनाथ के दर्शन किए। एक्ट्रेस ने भोलेनाथ के दर्शन के बाद दरगाह में भी दस्तक दी, जहां वो माथा टेकते नजर आई। एक्ट्रेस ने दरगाह में दुआ मांगी। इसके बाद वहां के लोगों के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड किया। क्रिस्टोफर नोलन की ओपनहाइमर लगातार खबरों में बनी हुई है। इंडिया में फिल्म विवादों से घिर गई है। फिल्म में भगवत गीता से जुड़े एक सीन को लेकर विवाद है। फैंस काफी नाराज नजर आए और फिल्म के बॉयकॉट की मांग करने लगे। अब रिपोर्ट्स के मुताबिक सूचना एवं प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर ने सेंसर बोर्ड से इस सीन को हटाने के लिए कहा है। खबर के मुताबिक सोर्स ने बताया कि सूचना एवं प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर ने विवादित सीन पर कड़ा रुख अपनाया है। अनुराग ठाकुर ने इस आपत्तिजनक सीन पर सीबीएफसी से जवाब मांगा है। मां बनने के बाद अपने बच्चों को समय देने के लिए एक्ट्रेसेस को अपने काम को मैनेज करना पड़ता है। नीरजा फिल्म एक्ट्रेस सोनम कपूर भी अब कुछ ऐसा ही करने वाली हैं। साल 2022 में मां बनी सोनम अब फिल्मों में वापसी की तैयारी में है, लेकिन इससे पहले उन्होंने खुद के लिए कुछ नियम बना लिए हैं। इन नियमों के तहत सोनम साल में केवल दो प्रोजेक्ट्स ही करेंगी। इस बारे में और जानकारी देते हुए सोनम ने कहा है कि उन्हें हमेशा उन प्रोजेक्ट्स का हिस्सा बनना पसंद रहा है जिन्होंने दर्शकों को एंटरटेन किया हो। अब वो साल में दो प्रोजेक्ट्स ही करेंगी। उन्हें ऐसी कहानी की तलाश है जो एंटरटेनिंग हो। सितारों को लेकर कई बार कुछ ऐसी खबरें आ जाती हैं जिसके बारे में सुनकर वो खुद भी हंस पड़ते हैं। ऐसी ही एक खबर का एक्टर मनोज बाजपेयी ने मजाक उड़ाया है। पिछले दिनों खबर आई थी कि मनोज 170 करोड़ की संपत्ति के मालिक हैं। उन्होंने एक इंटरव्यू में इन खबरों को अफवाह बताते हुए उनका मजाक उड़ाया। मनोज ने कहा कि मैं भी यही सोचता हूं कि काश ऐसा हो जाता। मैं अपना बैंक बैलेंस बढ़ाने के लिए अब भी संघर्ष कर रहा हूं। मैं अब भी अपने अकाउंट में पैसे बढ़ाने के लिए स्ट्रगल कर रहा हूं। हॉलीवुड फिल्म बारबी इक्कीस जुलाई को रिलीज हुई है। बड़ों से लेकर बच्चों तक हर कोई इस मूवी को देख रहा है। bollywood इंडस्ट्री में भी इसका क्रेज काफी है। इस बीच टीवी एक्ट्रेस जूही परमार ने मूवी को लेकर कुछ ऐसा पोस्ट किया है जो काफी वायरल हो रहा है। जूही परमार ने बारबी को लेकर पेरेंट्स को सलाह दे डाली है जो अपने अपने बच्चों के साथ इस फिल्म को देखने की तैयारी कर रहे हैं। जूही ने अपनी पोस्ट में लिखा कि अपनी बेटी को फिल्म दिखाने ले जाना उनकी एक बड़ी गलती थी।
Kangana Ranaut Bollywood की उन एक्ट्रेसेस में से एक हैं जिन्होंने अपने दमदार अभिनय के दम पर अपनी एक अलग पहचान बनाई है। एक्ट्रेस इन दिनों अपने होम टाउन में है। अब सावन में एक्ट्रेस ने अपने घर पर भगवान शिव का अभिषेक किया, जिसकी एक झलक उन्होंने INSTAGRAM पर शेयर की है। आपको बता दें, कंगना भगवान शिव की बहुत बड़ी भक्त हैं। इस वीडियो में कंगना के पिता भी नजर आ रहे हैं, साथ ही कई पंडित भी दिखाई दे रहे हैं जो कंगना से पूजा पाठ करवा रहे हैं। बी टाउन के हैंडसम हंक आदित्य रॉय कपूर इन दिनों अनन्या पांडे के साथ अपनी डेटिंग को लेकर सुर्खियों में है। दोनों ने अभी तक अपने रिश्ते की घोषणा नहीं की है। हाल ही में आदित्य ने रिलेशनशिप को लेकर बात की है। आदित्य रॉय कपूर ने हालिया इंटरव्यू में रिलेशनशिप में क्या जरूरी होना चाहिए इस बारे में बात की। आदित्य रॉय कपूर ने कहा, मुझे लगता है कि आपको अपने आसपास के लोगों के साथ अच्छा रिश्ता रखना चाहिए और उनके साथ अच्छा बिहेव करना चाहिए जिसके साथ आप रोमांटिक रिलेशनशिप में हैं। आदित्य ने आगे कहा कि मुझे लगता है कि काइंडनेस कभी भी स्टाइल से बाहर नहीं जा सकती। ये समाज में जिंदा रहने के लिए बहुत जरूरी है। एक्ट्रेस रवीना टंडन एक के बाद एक पर्दे पर शानदार अवतार में नजर आ रही हैं। एक्ट्रेस जल्द वन फ्राइडे नाइट में नजर आएंगी, जिसका धमाकेदार टीजर भी अब मेकर्स ने रिलीज कर दिया है। One Friday night OTT platform Jio cinema पर रिलीज होगी। इसका प्रीमियर 28 जुलाई से होगा। आपको बता दें कि फैंस रवीना को स्क्रीन पर देखने के लिए बहुत ज्यादा एक्साइटेड हैं। एक्टर कार्तिक आर्यन ने एक आउटसाइडर होने के बावजूद फिल्म इंडस्ट्री में अपनी धाक जमाई है। ये इसी का नतीजा है कि उन्हें Indian film festival of Melbourne में सम्मानित किया जाएगा। एक्टर को rising global superstar of Indian cinema के पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। ये पुरस्कार उन्हें विक्टोरिया की गवर्नर द्वारा फिल्म इंडस्ट्री में उनके महत्वपूर्ण योगदान और उल्लेखनीय उपलब्धियों के लिए 11 अगस्त को आयोजित समारोह में दिया जाएगा। Bollywood की कई फिल्मों में अपना जलवा बिखेरने के बाद archana puran singh इन दिनों टीवी पर नजर आती हैं। शो पर अपनी हंसी से सभी को लोटपोट कर देने वाली archana puran singh हाल ही में एक यूजर को लताड़ लगाती हुई दिखाई दी। दरअसल यूजर ने अर्चना की एक तस्वीर पर एक बहुत ही भद्दा कमेंट किया था, जिसका अब एक्ट्रेस ने मुंह तोड़ जवाब दिया है, जो कि काफी जरूरी भी था।
आज मायापुरी अपडेट्स पर बस इतना ही। आगे की सारी चटपटी Bollywood अपडेट्स के लिए stay tuned to our channel. इसी के साथ अगर वीडियो पसंद आए हो तो please like, share, subscribe and also don't forget to press the bell icon.